अपने बयानों से हमेशा सुरुखियों में रहने वाले भाज़पा के राष्टिये महासचिवे कैलाश विजेवर्ग ये एक बार फिर अपने एक बयान की वजह से विबादों में फस्ते हुए दिखाई दे रहे हैं अब उन्होंने महिलाओं को लेकर एक बयान दिया है जिसमें वो साफ कहते हुए दिखाई दे रहे हैं कि कुछ महिलाएं ऐसे कपले पहन कर निकलती है कि मन करता है उनको कार से उतर कर ठपड मार दे वो पूरी सूपर लखा लगती है विजेवर्गी का ये वीडियो हनुमान जयन्ती का पताया जा रहा है जो अब सोशल मीडिया पर जम कर वैडल हो रहा है केलाश विजेवर्ग ये बोल रहे हैं कि कुछ लड़किया इतने गंदे कपले पहन कर निकलती है कि बिल्कुल तूप्र लखा लगती है वो आगई ये कहते हुए नजर भी आ रहे हैं कि मैं क भगवान की कसम हनुमान जयन्ती पर जूट नहीं बोलूगा लड़कियां भी इतने गंदे कपले पहन कर निकलती है कि अपन महिलाओं को देवी बोलते हैं उनमें देवी का स्वारू भी नहीं दिखता बिल्कुल तूपर नखा लगती हैं सच में अच्छा सुन्दर इतने हुए देखना हूं तो सच में एसी इच्छा होती कर उठर के उनमें 5-7 एसे निने नशा उतर जाएं सच में करा हूं हम भगवान की कसम भाकिता मुमान जयन्ती को जूट नीकर निकलती हैं कि अपन महिलाओं को देवी बोलते हैं उनमें देवी का सरू में निक्ता है सच में अच्छे सुजर भगवान ने शरीप किया हैं तो जरा अच्छे पक्ड़ा के नोया बच्चे को आप संस्कार डाले हैं मैं हो चिंति दू इंदोर हर वात में नमबर मन है और पिछले दिनों नशे दे जिस प्रकार युगार पिड़ी को छेड़ा है वो कलकी जी हमा पिछले महिने उन्होंने पित्र परवत और आयोजित्य हनुमान 48 के आयोजिन में आट आफ लिविंग के प्रणेता श्री श्री रविशंकर के सामने इस पर चिंता जताई थी उन्होंने कहा था कि वो युवाव को नशे से दूर करने के संबन में अभियान चलाएंगे इस कर account भुझ को युझ करना था